दोस्तों नमस्कार। vidhansabha chunav नज़दीक है। haryana की जो 90 विधानसभा सीटें हैं, इन पर अगले 90 दिन के अंदर यानी कि अगले ढाई तीन महीने के अंदर अंदर vidhansabha chunav की घोषणा होनी है और चुनाव को लेकर सभी अपनी तैयारियों में हैं, चाहे वो राजनीतिक दल हैं, चाहे वो चुनाव लड़ने के इंटरेस्टेड लोग हैं, चाहे वो फिर किसी पार्टी में कार्यरत हैं और या फिर अभी किनारे रह करके देख रहे हैं कि कौन से समुद्र में कौन सी नदी में मौज आएगी। यानी कि वो लोग जिनको चुनाव लड़ना है वो भी तैयारी में है, जिनको चुनाव लड़वाना है वो भी तैयारी में है। बस निगाह है तो इस तरफ कि आखिर कहाँ पर आंकड़े, समीकरण, पाल, गोत्र, क्षेत्र इसके हिसाब से ठीक बैठेगा। इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा में एक विशेष क्षेत्र को लेकर हूँ। haryana का एक बैकवर्ड क्षेत्रों में, पिछड़े क्षेत्रों में गिना जाने वाला क्षेत्र, ऐसा विधानसभा क्षेत्र जहां पर कि गठन के बाद पहली बार 2019 में कमल खिला था। मैं आपसे बात कर रहा हूं हथीन विधानसभा क्षेत्र की। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बताऊं कि 2014 के vidhansabha chunav के अंदर इस हथीन क्षेत्र में एक बात चली थी। हालांकि बात तो पहले भी चलती थी और हमेशा हुआ भी करता है कि गांवों के अंदर पाल और गोत्र के हिसाब से, खासकर जो ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र होते हैं, ग्रामीण एरिया होते हैं, उनमें पाल गोत्र के हिसाब से आपस में गांवों के बीच सेटिंग बनती है। उसको आप सेटिंग भी कह सकते हैं, उसको आप समझौता भी कह सकते हैं, और या फिर आप उसको एक तरीके से ये देख सकते हैं कि चुनाव किस प्रकार से जीता जाए। चौधरी, ठोंडा, मुकदम, पंच लोग बैठ करके ये तय करते हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि 2014 के vidhansabha chunav में इस हथीन क्षेत्र में एक बात चली थी कि हथीन में दोस्तों दो पाल बहुत बड़ी हैं, एक डागर पाल और एक रावत पाल। बात चली कि अब की बार कौन सी पाल से कौन सा नेता चुनाव लड़े, क्योंकि 2009 के vidhansabha chunav में यहाँ पर डागर पाल से चुनाव लड़े थे रामजी लाल डागर, और रावत पाल से भी नेता मैदान में थे, चौधरी हर्ष कुमार भी चुनाव मैदान में थे, और उस चुनाव में बाजी मार ले गए थे चौधरी जलेब खान निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में, इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ते हुए। उस चुनाव में हर्ष कुमार जी कांग्रेस से कैंडिडेट थे, लेकिन बात ऐसी चली कि चुनावी बाजी जो मार गए वो जलेब खां जीत गए। और उसके पीछे कारण माना गया कि डागरपाल, रावतपाल और ये तमाम जो, क्योंकि मैंने आपको बताया कि चुनाव के अंदर ये सब चलता है, वोट डिवाइडेशन हुआ और लोगों ने सोचा कि इस वजह से ये चुनाव परिणाम रहे। 2014 के अंदर डागरपाल और रावतपाल की अलग अलग पंचायतें हुई और उन पंचायतों में ये तय हुआ, बाद में रावतपाल ने जाकर के समर्थन मांगा डागरपाल से, डागरपाल ने समर्थन दे दिया और केहर सिंह रावत उस चुनाव में जीत गए इंडियन नेशनल लोकदल के प्रत्याशी के तौर पर 2014 में। बदले में 2019 का चुनाव आया तो 2019 के चुनाव में डागरपाल से परवीन डागर चुनाव जीत गए। आपको ये जरूर बताता चलूं कि 2019 के चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी के जो नीति निर्धारक हैं, भारतीय जनता पार्टी के जो कर्ता धर्ता हैं, BJP के वो लोग जो खासकर चुनावी रणनीति बनाते हैं पर्दे के पीछे बैठकर, उन तक ये बात पहुंच गई थी कि ये फैसला हो चुका है डागर और रावतपाल का। और इसी लिहाज से वहां पर एक बात चली और भारतीय जनता पार्टी ने तय किया कि 2019 का टिकट डागरपाल को दे दिया जाए। अब अगर यही था तो फिर अगली बारी फिर रावतपाल की आ जाती है। मैं आपको बताता चलूं कि पिछले दिनों भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता से मेरी चर्चा हो रही थी। पलवल और फरीदाबाद की विधानसभा सीटों को लेकर उनसे बातचीत चल रही थी। तो जब हथीन विधानसभा क्षेत्र का जिक्र आया तो जो मैं बता रहा हूं कि BJP के बड़े नेता का इंटरेस्ट था कि हथीन की रावतपाल की अब की बार क्या स्थिति है, तो इससे समझा जा सकता है कि क्या अब की बार भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे केवल भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट की बात करने चला हूं, तो समझा ये जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी के जो रणनीतिकार हैं, कहीं ना कहीं उनके दिलो दिमाग में एक बात चल रही है कि अगर पिछली बार डागरपाल को मौका मिला था तो क्या अब की बार रावतपाल के जरिए चुनावी जंग को, चुनावी वैतरणी को पार किया जाए। इसी लिहाज से मैं आपके साथ चर्चा में हूं इस वीडियो के अंदर कि आखिर अगर रावतपाल की तरफ बात आती है तो फिर चेहरा कौन हो सकता है। अगर मैं भारतीय जनता पार्टी की आपसे बात करूं, क्योंकि BJP की बात हो रही है, तो इस समय भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो रावतपाल के जो नेता सक्रिय दिखाई देते हैं या जिन पर नज़र जा सकती है कि ये नेता हो सकते हैं, तो तीन नाम मेरे जहन में आते हैं, शायद आप भी उनसे सहमत होंगे। सहमति असहमति ये सब हो सकता है और उसको हम कमेंट्स बॉक्स में आपसे जो अपील, अपील भी क्या करते हैं, आपसे बात भी करेंगे उस बारे में अंत में। तो मैं आपको बता रहा हूं कि तीन नाम ऐसे लगता है कि इन तीन नामों पर अगर रावतपाल पे बात आती है तो ये तीन नेता मुझे गंभीर सक्रिय दावेदार दिखाई पड़ते हैं। और उन तीन नेताओं में नाम आता है जिला परिषद के जो चेयरमैन हैं, जिनकी धर्मपत्नी आरती रावत, उनके पति हैं मनोज रावत। दूसरे नेता हैं हथीन के पूर्व विधायक केहर सिंह रावत। और तीसरे नेता हैं जो खुद को अपने साथ दादा कान्हा के वंशज लिखते हैं और इसके साथ साथ कभी विधायक रहे स्वर्गीय चौधरी धन सिंह रावत के प्रपोत्र, धन सिंह रावत के पौत्र मुकेश रावत। इन्हीं तीनों नामों पर मैं आपसे चर्चा करूंगा विस्तार में और बताऊंगा कि किसके लिए कौन सा प्लस और कौन सा माइनस जाता है। अगर सबसे पहले मैं, मैंने आपसे बात शुरू की थी मनोज रावत की, तो मनोज रावत पिछले लगभग डेढ़ या दो साल से राजनीति में सक्रिय दिखाई देते हैं। उनकी धर्मपत्नी क्योंकि जिला परिषद के लिए वार्ड रिजर्व है, मनोज रावत खुद दिल्ली पुलिस में कार्यरत थे। उन्होंने पता नहीं अभी नौकरी कर रहे हैं या वीआरएस लिया है, इस बारे में मुझे पूरी जानकारी तो नहीं है, लेकिन वो दिल्ली पुलिस में कार्यरत थे ये मुझे ज़रूर पता है, जब वो जिला परिषद का उनकी धर्मपत्नी चुनाव लड़ रही थी। जिस वार्ड से चुनाव जीत करके आए मनोज रावत की धर्मपत्नी आरती रावत, उस वार्ड में हिंदू वोटर्स के साथ साथ मुस्लिम वोटर भी बड़ी संख्या में है, यानी कि बहुत बड़ी संख्या में वहाँ पर मुस्लिम मतदाता भी हैं। और उस वार्ड से चुनाव जीते, गांव उनका नांगल जाट है। एक समानता है केहर सिंह रावत और मनोज रावत में कि दोनों का गांव नांगल जाट है। तो नांगल जाट गांव गांव से हैं मनोज रावत, उनकी धर्मपत्नी जिला परिषद की सदस्य चुनी गई और उस वार्ड से जो वार्ड था उसके अंदर बड़ी संख्या में मुस्लिम मतदाता भी थे और दावा किया जाता है कि मुस्लिम मतदाताओं ने मनोज रावत को बड़ी संख्या में वोट भी किया, पार्षद बन गए। और उसके बाद में क्योंकि यहाँ का जो चेयरमैन का पद था वो महिला के लिए रिजर्व था, भारतीय जनता पार्टी का जो जिले का और खासकर लोकसभा क्षेत्र का, क्योंकि कृष्णपाल गुर्जर यहाँ सर्वे सर्वा समझे जा सकते हैं, तो कृष्णपाल गुर्जर के दरबार से नाम चला और नाम आ गया कि रावतपाल को मौका दिया जाए, डागरपाल का विधायक है, रावतपाल का जिला परिषद चेयरमैन हो जाए। तो रावतपाल के आरती रावत की लॉटरी लग गई, मनोज रावत का नंबर लग गया, उनकी धर्मपत्नी चेयरमैन बन गई। अब वो लगातार लगभग पिछले डेढ़ साल से जिला परिषद की चेयरमैन है। उनके पक्ष की जो बात ये है कि वो पहला चुनाव लड़े, पहला चुनाव जीत गए, मुस्लिम मतदाताओं ने वोट दिया, रावतपाल से आते हैं, युवा हैं, ये सारी बातें तो उनके फेवर की हो गई। लेकिन अभी पिछले दिनों जिला परिषद के अंदर एक बड़ी बात चली। आप इसे कुछ यूं समझ सकते हैं कि जिला परिषद के अंदर सोशल मीडिया पर भी और प्रिंट मीडिया में भी, इसके साथ साथ कई और मीडिया संस्थानों में भी बात चली कि जिला परिषद के अंदर कोई बड़ा घोटाला गबन चल रहा है और उस घोटाले को लेकर के 15-20 करोड़ रुपए से और उसे 50 करोड़ तक और कहीं 2 करोड़ तक, मतलब कि सभी लोगों ने अपने अनुमान से आंका कि जिला परिषद के अंदर बड़ा घोटाला हुआ। हंगामेदार बैठक भी हुई और उस बैठक के अंदर चेयरमैन से वित्तीय पावर ले ली गई और वित्तीय पावर दे दी गई तीन चार मेंबरों की कमेटी बना करके। अब ये उनके लिए ड्रॉबैक बन जाता है कि अगर कोई व्यक्ति चुनाव की तैयारी कर रहा है और इस प्रकार के अगर कहीं आरोप सामने आ जाएं तो फिर पैर पीछे पड़ते हैं। ये तो पहले दावेदार मैंने आपको बताए। दूसरे दावेदार आपको बताएं तो दूसरे दावेदार के रूप में मैंने आपको केहर सिंह रावत का नाम लिया, जो आजकल पूर्व विधायक हैं हथीन के। केहर सिंह रावत के पक्ष में जो बात जाती है, उन्होंने 2019 में, 2014 में वो विधायक बने थे इंडियन नेशनल लोकदल से, नांगल जाट गांव के हैं और 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले ही पहले वो नेता थे जिन्होंने कि इंडियन नेशनल लोकदल को छोड़ा। उसके बाद में इंडियन नेशनल लोकदल छोड़ने वाले लोगों की लाइन सी लग गई, यानी कि पार्टी भी टूटी, पर, परिवार टूटा, लोकदल का पार्टी टूटी और अभय सिंह चौटाला अलग थलग पड़ गए और उनके अंदर पहला नाम केहर सिंह रावत का था। केहर सिंह रावत इंडियन नेशनल लोकदल छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आए। लोकसभा चुनाव में, राज्यसभा चुनाव में उन्होंने पार्टी का, BJP का साथ दिया। बताया जाता है कि उनको कहा गया था कि विधानसभा का चुनाव लड़ाया जाएगा, लेकिन लड़ाया नहीं गया। 2019 के चुनाव में केहर सिंह रावत मन महसूस कर रह गए।
वो पार्टी के कितना साथ थे, कितना साथ नहीं थे, ये केहर सिंह रावत बता सकते हैं, हथीन की सुधी जनता बता सकती है, हम उस बात में नहीं जाएंगे। लेकिन ये जरूर है कि 2019 का चुनाव उन्होंने नहीं लड़ा और आज भी वो भारतीय जनता पार्टी में है। अभी जब मैं आपसे वीडियो बना रहा हूँ, आज 22 जुलाई है, इससे पहले कल 21 जुलाई को रविवार को केहर सिंह रावत एक हथीन में कार्यक्रम करने वाले थे कृष्णपाल गुर्जर के पक्ष में, जिसमें कृष्णपाल गुर्जर जी ने भी आना था, लेकिन किन्हीं भी कारणों से वो प्रोग्राम भी कैंसिल हुआ। ये बात तो केहर सिंह रावत के पक्ष की है कि वो उस समय BJP में शामिल हुए जब BJP को ज़रूरत थी। लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा चुनाव सब में वो साथ रहे, पार्टी में बने रहे। लेकिन जो उनका ड्रॉबैक है, वो ड्रॉबैक ये आ जाता है कि केहर सिंह रावत 2019 के चुनाव के बाद पार्टी में रहते हुए भी ऐसे कई मौके सामने आए जिनके अंदर की ऐसा लगता था कि बड़ा भारी विरोधाभास है, बड़ा भारी विरोधाभास दिखाई देता था। हालांकि अब लोकसभा चुनाव में वो उन्होंने पार्टी कैंडिडेट के लिए भरपूर काम भी किया। माना जा सकता है कि पार्टी प्रत्याशी के समर्थन में लगे कृष्णपाल गुर्जर उनके निवास पर गए थे, लेकिन उससे पहले उनके वीडियो भी जारी हुए, उससे पहले उनकी रुसवाई की बातें भी आई, उससे पहले वो करण सिंह दलाल की पंचायतों में शामिल भी रहे, कांग्रेस की पंचायतों के अंदर, यानी कि जो कांग्रेस कैंडिडेट बन रहे थे करण सिंह दलाल, उनकी पंचायतों में भी। ये वाला उनके पक्ष में ड्रॉबैक जाता है केहर सिंह रावत के लिए कि वो पार्टी के प्रति कितने समर्पित थे। तो फिर उसमें कहीं ना कहीं जरूर डिच जरूर लग जाता है, डेंट की बात आ जाती है कि अगर वो भारतीय जनता पार्टी में होते हुए कांग्रेस के कैंडिडेट के जो संभावित कैंडिडेट बन रहे थे करण सिंह दलाल खुद में, उनके पक्ष में कहीं लगे रहे। लेकिन अंतोगत्वा उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का साथ भी दिया, कृष्णपाल गुर्जर ने उनको मनाया भी। परिस्थितियां क्या रही, पर्दे के पीछे क्या बात रही, पर्दे के पीछे क्या बातें चली, इनमें जाने की अभी कोई मैं समझता हूं जरूरत भी नहीं है और लोग सब कुछ जानते भी हैं। तीसरा कैंडिडेट मैंने आपको नाम लिया था मुकेश रावत। मुकेश रावत भी 2014 में, मुकेश रावत का अगर मैं ये कहूँ कि वो उनके जो दादा थे चौधरी धन सिंह रावत विधायक रहे थे पलवल से, और चौधरी धन सिंह रावत का अपने समय में संसदीय सचिव रहे थे, उनका नाम जाना जाता था कि धन सिंह रावत राजनीति के अंदर कोई मंझे हुए और अपनी बात के धनी नेता के रूप में उनकी पहचान रही। उसके बाद में मुकेश रावत के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो मुकेश रावत की शुरुआत हुई जब 2014 का विधानसभा चुनाव था। उससे पहले हथीन की रावत जो मुख्य गांव है मानपुर बहिन, मानपुर के अंदर दादा कान्हा का एक बड़ा स्मारक बना, पार्क बना, उसमें दादा कान्हा की एक बहुत बड़ी मूर्ति लगी, विशालकाय प्रतिमा बनाई गई और उस प्रतिमा को बनाने में बताया जाता है कि मुकेश रावत की अहम भूमिका थी, चाहे वो आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, सभी प्रकार से उनका सहयोग रहा और यहाँ से राजनीति की मुख्य धारा में उनका प्रवेश हुआ। 2014 के चुनाव में इंटरेस्ट था नहीं, 2019 का विधानसभा चुनाव जब आया तो मुकेश रावत ने भी अपनी दावेदारी जताई थी चुनाव को लेकर के। मुकेश रावत के पक्ष में और बातें जो जाती हैं वो ये है कि वो कृष्णपाल गुर्जर के भी बहुत नज़दीक हैं। मुकेश रावत जो haryana सरकार के पूर्व कैबिनेट मंत्री रहे हैं, वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु, उनके नज़दीकी रिश्तेदारों में से आते हैं। और इसके साथ साथ जो सबसे प्रमुख बात है कि वो अपने साथ दादा कान्हा वंशज लिखते हैं, दादा कान्हा की प्रतिमा बनाई, हथीन के क्षेत्रों में सक्रिय रहते भी हैं। लेकिन दूसरा जो उनके पक्ष में जो उनका ड्रॉबैक है वो ये जाता है कि राजनीति में उनकी उतनी गंभीरता नहीं है जितनी एक नेता की हुआ करती है या होनी चाहिए। अहरवा गांव है उनका, तो हालांकि अहरवा गांव हथीन विधानसभा क्षेत्र में है। मैंने जो बताया आपको, धन सिंह रावत जब विधायक बने, चौधरी धन सिंह रावत, वो अहरवा गांव उस समय पलवल विधानसभा में हुआ करता था और ये सत्तर के दशक की बात है, 1970 के दशक की, यानी कि उन्नीस सौ बयासी से पहले जो चुनाव हुआ था, 77 से पहले चुनाव हुआ था, उस समय वो विधायक बने थे। और अगर बात आ जाती है अब भविष्य की, जब मैं मुकेश रावत की आपसे बात कर रहा हूँ, जो ड्रॉबैक की बात आती है तो उनका जो गांव अहरवा है वो रावतपाल की मेन जो है बहीन, मानपुर, नांगल जाट, इन गांवों के अंदर उनकी शुमारी नहीं है एक तो। दूसरा, मैंने आपको बता ही दिया कि मुकेश रावत इतने ज़्यादा गंभीर अभी सक्रिय इस चुनाव में भी दिखाई नहीं पड़ रहे। और तीसरी अगर बात आ जाती है तो तीसरी बात ये है कि लोकसभा चुनाव में जो उनका पैतृक गांव है अहरवा, वहाँ थोड़ी सी भारतीय जनता पार्टी विधानसभा लोकसभा चुनाव में पिछड़ गई थी। तो ये तीन नाम मुझे नज़र आते हैं अगर रावतपाल के अंदर की, अगर रावतपाल की बात चलती है भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट बनाने की, क्योंकि अब चुनाव नज़दीक है, चुनाव की घोषणा होने से पहले ही ये सारे रणनीतियाँ, सारी प्रोग्राम सब कुछ चलना शुरू हो जाता है कि कौन चेहरा हो, कौन मोहरा हो, किस पर निशान लगाया जाए, किसको प्रत्याशी बनाया जाए, किस पर दाव खेला जाए। राजनीतिक दल भी तैयारी करते हैं, कैंडिडेट्स भी तैयारी करते हैं और कई बार राजनीतिक दल नेताओं को आयात भी करते हैं, यानी कि कहीं से ला करके अपनी पार्टी में लाना। मतलब नेता तो जाते ही हैं, कई बार राजनीतिक दल भी ऐसी तैयारी करते हैं कि फलां पार्टी में फलां नेता मजबूत है, उसको अगर अपने पास लाया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। वैसे आपको क्या लगता है, हमने जो तीन नाम बताए, केहर सिंह रावत, मनोज रावत और मुकेश रावत, अगर रावत पाल को टिकट दिया जाता है हथीन विधानसभा क्षेत्र का भारतीय जनता पार्टी का, तो इनमें से कौन नेता गंभीर या मजबूत चेहरा हो सकता है? क्या इन तीन चेहरों के अलावा भी रावत पाल से कोई और नेता हथीन विधानसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी का दावेदार हो सकता है? और क्या आपको लगता है कि क्या रावत पाल के अलावा अब की बार डागर पाल या सहरावत पाल या फिर किसी और पाल के नेता की तरफ भारतीय जनता पार्टी का रुझान हो सकता है? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।